नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shubh Ya Ashubh में। सबसे पहले सभी माताओं और बहनों को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएँ। परमपिता परमेश्वर आपको और आपके पति को लंबी आयु दे, यश, कीर्ति और धन की प्राप्ति हो। करवा चौथ का व्रत तेरह अक्टूबर को मनाया जाएगा। करवा चौथ व्रत कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष के चौथे दिन मनाया जाता है। इस दिन विवाहित महिलाएँ अपने पति की लंबी आयु, अच्छे स्वास्थ्य और सुखी वैवाहिक जीवन के लिए व्रत रखती हैं। वैवाहिक महिलाओं के साथ साथ अविवाहित लड़कियाँ जिनकी शादी तय हो गई है, वो भी इस दिन व्रत करती हैं और चाँद को देखकर व्रत तोड़ने का रिवाज होता है। विवाहित महिलाएँ इस व्रत का इंतजार करती हैं। व्रत से कुछ दिन पहले ही महिलाएँ पूजा की तैयारी शुरू कर देती हैं। ये त्योहार पति की लंबी उम्र का होता है, इसलिए हर महिला को महसूस होना स्वाभाविक है कि पूजा में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। इसलिए यहाँ करवा चौथ व्रत के अवसर पर पूजा के लिए कुछ सामग्री दी गई है जो आपको अपनी थाली में अवश्य रखनी चाहिए और इस बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। इस वर्ष करवा चौथ का व्रत तेरह अक्टूबर गुरुवार के दिन मनाया जाएगा। कार्तिक मास की चतुर्थी तेरह अक्टूबर की रात को एक बज के उनसठ मिनट यानी कि वन फिफ्टी नाइन बजे शुरू होगी और यह चौदह अक्टूबर को प्रातः सुबह के समय तीन बज के आठ मिनट तक रहेगी। अब इसके बाद जो सवाल आता है वो आता है पूजा का समय। तो करवा चौथ की पूजा का समय तेरह अक्टूबर को शाम छः बजकर एक मिनट से शाम सात बज के पंद्रह मिनट तक है, यानी पूजा के लिए विवाहित महिलाओं को लगभग एक घंटा चौदह मिनट मिलेंगे। इसके बाद जो अगला इम्पोर्टेंट सवाल आता है वो आता है कि चंद्रमा चंद्रदेव कब दिखेंगे और आप कब अपने व्रत को तोड़ सकते हैं। तो शास्त्रों के अनुसार करवा चौथ के दिन चंद्रमा वृष राशि में रहेगा। इस बार चंद्रोदय का समय शाम को आठ बजकर उन्नीस मिनट पर है, एट नाइनटीन पर।
इससे पहले कि मैं वीडियो के अगले पार्ट पे बढ़ूं, जिसमें हम आपको बताएंगे कि क्या आवश्यक सामग्री आपको करवा चौथ की पूजा के लिए चाहिए, अगर आपको अब तक इस वीडियो में कुछ भी यूज़फुल मिला है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे हमारा मनोबल बढ़ता है। करवा चौथ हर शादीशुदा जोड़े के लिए एक महत्वपूर्ण दिन होता है। इस दिन पूजा की थाली में मिट्टी का एक करवा और उसका ढक्कन चाहिए। माँ गौरी या चौथ माता या फिर गणेश जी की मूर्ति बनाने के लिए आपको काली या पीली मिट्टी चाहिए होती है। पानी के लिए एक लोटा, गंगा जल, गाय का कच्चा दूध, दही, देसी घी, अगरबत्ती, रुई और दीपक, अक्षत, फूल, चंदन, रोली, हल्दी और कुमकुम, मिठाई, शहद, चीनी और उसका बूरा, बैठने के लिए आसन, इत्र, मिश्री, पान और खड़ी सुपारी, पूजा के लिए पंचामृत, अर्घ्य के समय छलनी और भोग के लिए फल एवं हलवा पूरी और सुहाग सामग्री में महावर, मेहंदी, बिंदी, सिंदूर, चूड़ी, कड़ा, बिछुआ, चुनरी आदि चाहिए होती है। इसके साथ ही पूजा की थाली में दक्षिणा के लिए कुछ रुपए अपनी श्रद्धा के अनुसार रख लें। इसके अलावा इस दिन महिलाएं चूड़ियां, सिंदूर और लाल सिर वाले दुपट्टे के साथ लाल साड़ी पहनती हैं। उम्मीद करता हूं आज के वीडियो में आपको आवश्यक जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि ऐसे ही वीडियो हम लगातार आपके लिए लाते रहें। अगले वीडियो तक के लिए राधे राधे।